पूरा देश बीजेपी सरकार के खिलाफ है मुम्रा में भी इतिहासिक कुल जमात का विरोध परदर्सन हुआ मगर जिस तरह से जामिया के छात्रों ने इस नागरिकता संसोधन कानून का विरोध किया विरोध में हिंसा हुई क्योंकि प्रोटेश्ट करना और अपनी बात सरकार के सामने रखना क्या कोई अपराद है जो पुलिस ने छात्रों की पिटाई कि आखिर इस कानून से भारत को बचाने के लिए लोग अब सड़कों पर उतर रहे हैं चारों तरफ बीजेपी सरकार की किरकिरी हो रही है इन विरोध परदर्सन में मोदी अमीर साह के खिलाफ नारे भी लग रहे हैं परदर्सन के दौरान एक तस्वीर परदर्सन कारी लेकर चल रहा था उस तस्वीर को ध्यान से देखें कि आखिर ये तस्वीर कुछ तो कह रही है जिसे हमें और आपको समझना है आखिर ये तलवार किसके हाथ में है और तलवार की धार किसके गले पर है आपको बता दे कि कानून से सिर्फ मुसलिम ही नहीं बल्के हर तबके के लोग जो बेहत गरीब जो हमेशा खेतों में काम करते हैं मेहनत मजदूरी करते हैं ऐसे में लाखों लोग भारत में हैं जिनके पास कोई दस्तावेस नहीं है तो क्या वो भारती ये नहीं है पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत की सिटीजन सिप को धर्म से चोड़ा गया है और ये एक तरह से हमारे देश की जो सेकुलर कैरेक्टर है उसको बदलने वाली घटना है नागरिक्ता संसोधन कानून पर महराष्ट के विधान सभा सीत्र सत्र में भी खूब हंगामा हुआ कॉंग्रेस ने कहा ये कानून भेद भाव पैदा करता है इसे महराष्ट में नहीं लागो किया जाना चाहिए तो वहीं विपक्ष नेता दिवेंद्र फढ़न वीस ने इस पर कण एतरात जाता है मैं समाच से आता हूँ वह समाज वंजारी समाज है जो कन्ना तोड़ने के लिए 507 समाज जनका घर नहीं जिंके पास कोई हमेशा के वास्तवव्य के लिए कोई जगा नहीं है जो खेती में पहड़ों में रस्ते पे रहते हैं वह दाखिले कहां से लाएंगे तो ये कानून अगर बताया जा रहा है मुसलमानों के खिलाफ है नहीं ये कानून उस हर गरीब आदमी कोई लिए है जिसको डाक्टर बाबा साहिब अंबेड कर रहे सुरक्षित कर दिया था जिसको नागरिक बना दिया था अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें